तो आज की वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को कवर करने वाले होंगे, वो होगा bodybuilders versus MMA fighters. ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन रहता है, इसके अराउंड बहुत सारी वीडियोस पहले भी बन चुकी है, आप सबने भी बहुत सारी चीज़ें पूछे हैं इसके रिगार्डिंग कि अगर एक बॉडी बिल्डर की फाइट होती है और एक एमएमए फाइटर की फाइट होती है तो कौन जीतेगा। ऑब्वियसली एमएमए फाइटर जीतेगा, बट उसमें बहुत सारी पेक्युलरिटीज़ हैं। साथ ही साथ अपने फिटनेस इंडस्ट्री के कुछ बॉडीबिल्डर्स के बीच में काफ़ी बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है, उसके रिगार्डिंग में यहाँ पर फाइट की बातें उठ रही हैं, उसके अंदर एमएमए फाइट की बातें उठ रही है, सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आप सबको मेरा ओपिनियन भी जानना था जो ये रिसेंट कंट्रोवर्सी हो रही है उसके ऊपर, तो सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूएफसी कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम सबको ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए, चाहे आप कोई कॉम्बैट स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग कर रहे हो या कोई बॉडी बिल्डिंग या पावर लिफ्टिंग की ट्रेनिंग कर रहे हो, दोनों में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क लगता है और बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन चाहिए होता है, तभी जाके आप अपने उस फील्ड में सक्सीड कर सकते हो। बोलने के लिए तो दोनों आप एमएमए फाइटर भी बन सकते हो बोलने के लिए, और बोलने के लिए कोई पावर लिफ्टर भी बन सकता है, बट उसमें एक्चुअल में सक्सीड करना और उसको डिसिप्लिन के साथ करने में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क लगता है। तो दोनों फील्ड्स की काफ़ी ज़्यादा इंडिविजुअल अपने रिस्पेक्ट में रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और इस चीज़ में मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है भाइयों, मैंने दो साल तक ऑलमोस्ट ट्रेनिंग करी है बॉक्सिंग की, और साथ ही साथ यहाँ पर जिम में भी काफ़ी टाइम स्पेंड करा, और पर्सनली मुझे दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग लगती है। जिम करना, बॉडी बिल्डिंग करना अपने आप में ही बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होता है, और साथ ही साथ बॉक्सिंग करना, उसके अंदर स्पारिंग, इंजुरीज, बहुत सारी चीज़ें आती हैं बॉक्सिंग के अंदर भी, कॉम्बैट स्पोर्ट्स के अंदर। मैं पर्सनली दोनों चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा क्लोजली एक्सपीरियंस कर चुका हूँ अपने लाइफ। तो भाई अब बात करते हैं यहाँ पर जो कंट्रोवर्सी चल रही है राजवीर फिटनेस और rajat dalal के बीच में। तो पर्सनली मैं किसी की भी साइड नहीं लूंगा, ना ही मेरे को इस कंट्रोवर्सी में बहुत ज़्यादा कोई इंटरेस्ट है। लेकिन जो यहाँ पर बातें उठ रही हैं कि दोनों के बीच में एक फाइट होगी, एक दोनों आपस में फाइट करने वाले होंगे, वन we one की फाइट होगी, तो डेफिनेटली देखिए ऐसे फाइट्स डेफिनेटली कराए जा सकते हैं, यहाँ पर बॉडीबिल्डर्स आपस में फाइट कर सकते हैं, बट इनकी फाइट को आप ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कोई बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल लेवल की फाइट होगी। अब मैं किसी को यहाँ पर जज नहीं कर रहा, किसी के साइड नहीं ले रहा, बट दोनों के अंदर फाइटिंग एबिलिटीज़ नहीं होगी। अगर हम एक्सपेक्ट करेंगे कि एमएमए फाइटर्स या बॉक्सर्स जैसा फाइट करने वाले होंगे तो ये बिल्कुल भी यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाएगी। और सिर्फ rajat dalal या राजवीर फिटनेस की बात नहीं कर रहा, इवन दो कोई भी बॉडी बिल्डर या पावर लिफ्टर अगर कॉम्बैट स्पोर्ट्स के अंदर जाएगा तो उसका परफॉर्मेंस वैसा नहीं निकल के आएगा, वो मोस्ट प्रॉब्ली एक एमएमए फाइटर या एक ट्रेन प्रोफेशनल फाइटर के अगेंस्ट हार ही जाएगा। अब बहुत सारे लोगों को ये डाउट रहता है कि बॉडीबिल्डर्स और जो पावर लिफ्टर्स होते हैं उनका वेट बहुत ज़्यादा होता है, 105, 110 होता है, और जो कॉम्बैट स्पोर्ट्स के एथलीट होते हैं उनका एवरेज वेट अराउंड 70, 80 या हैवी वेट वाले होते हैं उनका ज़्यादा होता है, बट हैवी वेट के कम ही फाइटर्स होते हैं, सब 70 के अराउंड वाले फाइटर्स होते हैं। तो उनके अगेंस्ट यहाँ पर फाइट होगी बॉडी बिल्डर की और एक एमएमए फाइटर की, तो कौन जीतेगा? तो पर्सनली मैं ये चीज़ आप सबको कह सकता हूँ कि अगर कोई ट्रेन प्रोफेशनल फाइटर है, वो अगर 50 केजीज़ का भी है ना, 55, 60 का भी, तो भी वो एक ईजिली हंड्रेड किलो के पावर लिफ्टर या बॉडी बिल्डर को ईजिली हैंडल कर सकता है, क्योंकि वहाँ पर जो स्किल गैप होगा दोनों के बीच में वो बहुत बड़ा होगा। साथ ही साथ बॉडी बिल्डर्स की मोबिलिटी उतनी अच्छी नहीं होती है, वो इतनी अच्छी तरीके से अपने आप को बॉडी को मनूवर नहीं कर सकते हैं जितना एक कॉम्बैट स्पोर्ट्स एथलीट कर सकता है। अब मैं किसी को कम या किसी को ज़्यादा नहीं कह रहा हूँ, और ये चीज़ बहुत सारे लोग जो यहाँ पर एक्चुअल में केज में स्टेप इन कर चुके हैं वो मेरी इस बात से काफ़ी ज़्यादा रिलेट करेंगे कि जब पहला पंच पड़ता है ना लाइफ का, जब पहला पंच पड़ता है आपके फेस पे, तब सारी चीज़ें बदल जाती हैं। वहाँ पर से जो एक्सपीरियंस होता है, जो फेस पे हिट होने का, एक्चुअल हिट होने का एक्सपीरियंस होता है, जो एडवर्सिटी झेलने का जो एक्सपीरियंस होता है, वहाँ से बहुत सारी चीज़ें हो जाती है और बहुत सारे बंदे यहाँ पर क्विट कर देते हैं उस टाइम पर। बाहर से बहुत अच्छा लगता है फ्लैशी फाइट्स देखना, पंचेस मारना, किक्स मारना, लेकिन वो फाइट्स और वो जो किक्स और वो जो पंचेस है वो सारी चीज़ों को अब्जॉर्ब करना एक बहुत ही अलग बॉल गेम हो जाता है। और ये सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस ऑलरेडी एक कॉम्बैट स्पोर्ट्स एथलीट को होता है, लेकिन एक बॉडी बिल्डर को नहीं होता। और भी बहुत सारी यहाँ पर डिसएडवांटेजेस पे होते हैं बॉडी बिल्डर, उन पर मसल मास बहुत ज़्यादा होता है तो वो ज़्यादा देर तक फाइट नहीं कर सकते, कार्डियो का इशू हो जाएगा उनको, क्योंकि मसल्स को बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होता है। तो ऑब्वियसली फाइव राउंड की फाइट या थ्री राउंड की फाइट ऐसा नहीं कर पाएंगे। But on the other hand अगर हम एक पावर लिफ्टर के साइड में जाएं, उनके एरिया में जाए, एक कोई एमएमए फाइटर या खुद का कोई बॉक्सर होगा, वो अगर पावर लिफ्टिंग करने जाएगा तो ऑब्वियसली वो उतना ज़्यादा वेट उठा नहीं पाएगा, उतने ज़्यादा स्क्वाट्स नहीं कर पाएगा। पर्सनली मैंने भी जब पूरे टाइम बॉक्सिंग करी और फिर बीच में बॉक्सिंग छोड़ा और जिम में गया, तो ऑब्वियसली जो मेरे फ्रेंड्स थे जिम वाले, उनकी इतनी परफॉर्मेंस मेरी नहीं आ पा रही थी, मैं उतनी ज़्यादा डेडलिफ्ट नहीं कर पा रहा, मैं उतना ज़्यादा वेट्स नहीं उठा पाता जो कि मेरे फ्रेंड्स जो कि रेगुलरली दो साल तीन साल से लगातार जिम कर रहे हैं, मैं one twenty one thirty at max deadlift कर सकता हूँ, बट वो मेरे से ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि उनके पास ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ है, वो स्क्वाट्स ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। हालांकि ये चीज़ होती है कि मैं ईजिली उनके तरफ कैचअप कर पाऊंगा क्योंकि मेरा कार्डियो बेटर है, मेरी मसल मेमोरी बिल्ड है, तो मैं ईजिली उनके वेट तक जल्दी जल्दी कैचअप कर सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल यहाँ पर क्लियर हो जानी चाहिए। दोनों बहुत अलग अलग स्पोर्ट है भाइयों। अब ये क्वेश्चन यहाँ पर निकल के आएगा कि दोनों के बीच में फाइट होगी तो कौन जीतेगा, तो most of the time definitely एक ट्रेंड एमएमए फाइटर ये एक ट्रेंड कॉम्बैट स्पोर्ट्स एथलीट यहाँ पर बॉडी बिल्डर या पावर लिफ्टर को हरा देगा। बाकी भाई अगर आप सबको मेरा ओपिनियन जानना है कि ये फिटनेस इंडस्ट्री के अंदर जो ये फाइट चल रही है, ये जो rajat dalal vs Rajveer fitness है, पर्सनली अगर हम मेरा ओपिनियन जानना चाहेंगे तो मुझे इन दोनों से कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, दोनों ही मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। राजवीर भैया की मैंने ज़्यादा वीडियोस देखी नहीं है to be honest, but Rajat Dalal को मैंने काफ़ी टाइम से फॉलो करा है और उनकी जो ये ट्रेनिंग वाली वीडियोस थी वो मैं काफ़ी ज़्यादा देखता हूँ। जैसे नी वाली जो उन्होंने वीडियोस बनाई थी कि नी को कैसे रिलैक्स करते हैं वर्कआउट से पहले, स्क्वाट से पहले नी को कैसे स्ट्रेच किया जाता है, वो सारे एक्सरसाइजेज जो उनकी थी वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। और पर्सनली भाई वो कॉन्ट्रोवर्सी देखना सबको पसंद आता है, इसमें इंटरेस्ट सबको आता है, बट ये कंट्रोवर्सी कुछ ज़्यादा ही आगे चली गई है। दोनों एक दूसरे के साथ फाइट करना चाहते हैं, two v one, one v two ऐसा चल रहा है, जो कि मैं बिल्कुल ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता। और मुझे लगता है कि ऐसे यहाँ पर फाइट होगी भी नहीं जहाँ तक, क्योंकि ऐसी कोई भी फाइट यहाँ पर अलग से ऑर्गेनाइज करवाना बिना अथॉरिटीज़ की परमिशन लिए वो इलीगली माना जाता है। एक्चुअल में अगर आपको फाइट करानी होती है तो उसकी लाइसेंसिंग करानी पड़ती है और फिर वहाँ पर सारी चीज़ें देखी जाती है, फिर उसको लाइसेंस किया जाता है इंडिया के अंदर भी फाइट्स को। तो ऐसे अलग से फाइट कराना मुझे नहीं लगता पॉसिबल हो पाएगा। बाकी भाई हमने देखा है कि फॉरेन में भी ऐसे ही इन्फ्लुएंसर्स के बीच में फाइट्स होने लग गई थी, तब वहाँ पर यूट्यूब बॉक्सिंग का सीन काफ़ी ज़्यादा ग्रो हुआ था।
तो पर्सनली मैं चाहूँगा कि अगर ऐसा यहाँ पर हो रहा है, इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सी हो रही है, एक दूसरे के साथ फाइट करनी है, तो यूट्यूब बॉक्सिंग या यूट्यूब वाली एमएमए फाइटिंग का यहाँ पर कल्चर लेके आना चाहिए इंडिया के अंदर भी। इंडिया के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी ग्रो होनी चाहिए, तो उससे हम सब एज ऑडियंस को भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। भाई यही था मेरा वीडियो, मैंने आप सबको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी है body builder versus MMA fighter और जो कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है उसके बारे में। आपका इस बारे में कोई भी ओपिनियन होगा तो मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye. अगर आप सबको इंडिया के अंदर यूएफसी और कॉम्बैट स्पोर्ट्स की फाइट्स के ऊपर बेटिंग करनी है तो आप सब यूज कर सकते हो stake.com को, क्योंकि stake.com है यूएफसी के ऑफिशियल बेटिंग पार्टनर और एक बहुत ही ज्यादा सेफ तरीका है इंडिया के अंदर कॉम्बैट स्पोर्ट्स की फाइट के ऊपर लीगली बेट करने के लिए। साथ ही साथ stake.com ने मल्टीपल यूएफसी चैंपियंस जैसे एलेक्सा ग्रासो, इजराइल एडेसानिया को भी स्पॉन्सर कर रखा है। और अगर आप सब मेरा प्रोमो कोड UFC DOST use करके साइन अप करते हो तो आप सबको अपने फर्स्ट डिपॉजिट के ऊपर अप टू 200% का साइन इन बोनस भी मिलेगा। तो stake.com की रजिस्ट्रेशन लिंक और प्रोमो कोड आप सबको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और वहां से आप सब जाके साइन अप कर सकते हैं।